Vitamin ये जीवन सत्व भोजन के अवयव है जिनकी सभी जीवों को अल्प मात्रा में ज़रूरत होती है। रासायनिक रूप से ये कार्बनिक होते हैं। बॉडी में Vitamin पर्याप्त मात्रा में नहीं बनते हैं और ये नॉर्मल बॉडी ग्रोथ के लिए ज़रूरी होते हैं, इसलिए हमें इसे खाने में लेना होता है। Vitamin दो तरह के होते हैं, एक वसा में घुलनशील मतलब कि Fat Soluble Vitamin और एक होता है पानी में घुलनशील मतलब कि Water Soluble Vitamin. वसा में घुलनशील Vitamin में है vitamin A, D, E, K. पानी में घुलनशील Vitamin में है Vitamin B Complex और Vitamin C. अब हम देखेंगे vitamin A. Vitamin A skin के लिए, आँखों के लिए हेल्दी होता है। Vitamin A की कमी को पूरा करने के लिए हमें गाजर खाना चाहिए, केला, टमाटर, पालक, पत्ता गोभी, मछली, मिल्क यानी दूध लेना चाहिए, अंडा खाना चाहिए, पपाया। Vitamin A की कमी से होने वाली बीमारियों में शामिल है रतौंधी यानी कि नाइट ब्लाइंडनेस। अब हम देखते हैं Vitamin K जो कि एक Fat Soluble Vitamin है। Vitamin K के सोर्सेज में है पत्ता गोभी, पालक, मटर, टमाटर, आलू, गोश्त, लीवर, वेजिटेबल ऑयल्स। Vitamin K की कमी के लक्षण: बोन डेंसिटी कम होना, इसकी कमी हो तो ऑस्टियोपोरोसिस भी हो सकता है। अक्सर जोड़ों और हड्डियों में दर्द होना, छोटी चोट का बड़ा घाव बन जाना, छोटी चोट लगने पर भी ज़्यादा खून बहना या नाक से खून बहना, मसूड़ों से खून आना, उम्र से पहले दांत कमज़ोर हो जाना जैसी बीमारियां हो सकती है। शरीर को रोज़ाना लगभग 90 माइक्रोग्राम Vitamin K लेने की ज़रूरत होती है। अब हम देखते हैं Water Soluble Vitamin. तो Water Soluble Vitamin का एग्जाम्पल है vitamin B six. Vitamin B six के Source में है मछली, मटन, दूध, मेवा, दालें, मटर, भुट्टा जैसी चीज़ें शामिल है। Vitamin B six की कमी से हमें एनीमिया, टाइफाइड जैसी बीमारियां हो सकती है।
पानी में घुलनशील Vitamin का एक और एग्जाम्पल है Vitamin C. तो देखते हैं Vitamin C के सोर्सेस क्या है। इसमें है जाम, टमाटर, अंगूर, आंवला, नींबू, संतरा, ककड़ी और हरी सब्जियां। ये सब चीज़ें हमें अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए ताकि हमें Vitamin C की कमी ना हो। Vitamin C की कमी से होने वाली समस्याएं हैं स्कर्वी, जोड़ों में दर्द, बाल झड़ना।